बस्तर की झीरम घाटी में 9 साल पहले हुई माओवादी घटना की याद में आज प्रदेश में झीरम श्रद्धांजलि दिवस मनाया जा रहा है। 25 मई 2013 को झीरम घाटी में नक्सल हिंसा के शिकार हुए जनप्रतिनिधि, वरिष्ठ पदाधिकारीगण, सुरक्षा बलों के जवान और माओवादी हिंसा में शहीद हुए अन्य लोगों की स्मृति में 25 मई को हर साल झीरम श्रद्धांजलि दिवस के रूप में मनाए जाने का निर्णय राज्य शासन ने लिया है। इसका आदेश सामान्य प्रशासन विभाग से जारी किया गया है, जिसके मुताबिक 25 मई को राज्य के सभी शासकीय, अर्धशासकीय कार्यालयों में शहीदों की स्मृति में राज्य में शांति स्थापित करने की शपथ लेने के साथ ही दो मिनट का मौन धारण किया जाएगा। छत्तीसगढ़ विधानसभा में भी झीरम हमले में शहीद हुए लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने कहा कि घटना मानवीय बर्बरता का एक ऐसा उदाहरण है जिसने सभी देशवासियों को झकझोर कर रख दिया। उन्होंने झीरम हमले में शहीद हुए लोगों के परिजनों को शैक्षणिक योग्यता के आधार पर रोजगार देने की मांग भी की।
अपने पास आने और उनको ये एहसास दिलाने की कोशिश की कि हम आपके ही हैं, आपके परिवार के ही हैं। मेरी इच्छा हुई कि मैंने जो कहा, कम से कम झीरम घाटी के शहीद परिवारों को उनके शिक्षा अनुसार रोजगार दिया जाए, ये मैं मांग करता हूँ।
इस दौरान विधानसभा में विपिन त्रिपाठी द्वारा झीरम हमले पर लिखी गई किताब का विमोचन भी किया गया। वहीं मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने जगदलपुर के लालबाग मैदान में झीरम हमले में शहीद हुए लोगों की याद में झीरम घाटी शहीद मेमोरियल का लोकार्पण किया, जहां उन्होंने शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। लालबाग मैदान में झीरम घाटी में बत्तीस शहीदों की याद में मेमोरियल स्थापित किया गया है।